नमस्कार मैं मुसकान का नौजय और आप देख रहे हैं ACC News Today क्रिकेट की दुनिया में स्टम्स बहुत ही महत्पूल होते हैं तीन स्टम्स मिलकर विकेट बनाते हैं और दो विकेट के बीच में ही क्रिकेट का गेम खेला जाता है स्टम्स को आपने अकसर किसी मैच या सिरीज की जिताने वाली टीम के खिलाडियों के उखाड कर अपने साथ ले जाते हुई देखा होगा क्रिकेटर्स ऐसा क्यों करते हैं किया आजकल जो लेटिस लीड स्टम्स इस्तिमाल हो रहे हैं उन्हें भी खिलाडी अपने साथ ले जा सकते हैं स्टम्स से जुड़े कुछ ऐसे ही मज़ेदार सवालों की जवाब हम अपनी क्रिकेट फैंस के लिए लेकर आए हैं चलिए जानते हैं लकडी से बनी इन कमाल की विकटों के बारे में जिनके इर्द गिर्द ही मैदान में खिलाडी डटे नजर आते हैं पहले दो ही स्टम्स की विकट होती थी पहले जान लेते हैं स्टम्स के इतिहास के बारे में शुरुवात में दो ही स्टम्स की विकेट होती थी दोनों तरफ इनी को लगा कर खेल खेला जाता था मगर 1775 में एक मैच के दोरान एक बॉलर की गेंद तीन बार दोनों स्टम्स के बीच से निकल गई और बैल्स गिरी नहीं नहीं तब इस परिशानी से बचने के लिए तीसरे स्टम्स को विकेट में जगा दी गई इन दोनों के बीच दो छोटी सी बैल्स रखी जाती हैं जो थोड़ी सी ही हरकत होते ही गिर जाती है इन दोनों latest technology से less lead stumps की मदद से match खेले जाते हैं क्यों cricketers stumps उखाड ले जाते हैं? आप जानते हैं कि cricketers आखिर क्यों stumps उखाड अपने साथ ले जाते हैं? इसका जवाब यादों से जुड़ा है दरसल किसी महतुपुन match या सीरीज में जब कोई खिलाडी अच्छा प्रदर्शन करता है तो उसके लिए वो पल बहुत ही यादगार होता है जैसे best core बनाना या फिर best bowling figure बनाना ये कोई भी सीरीज जीतना इनी यादों को समेट कर हमेशा के लिए अपने पास रखने के लिए ही क्रिकेटर्स स्मिती चिन के रूप में स्टम्स को उखाड अपने साथ ले जाते हैं इंडियन टीम के पुर्फ कप्तान कैप्टन कुल धोनी को भी इनी स्टम्स को अपने घर ले जाने का शौक है धोनी क्यों स्टम्स कलेक्ट करते हैं एक बार जब उनसे पूछा गया कि आखिर वो इन स्टम्स का क्या करेंगे तब इसके जवाब में MS धोनी ने कहा था ये मेरे रिटायर्मेंट प्लैन का हिस्सा है जो स्टम्स मैं लेकर जाता हूँ उन पर मैंने कोई लेबलिंग नहीं की है कि कौन सा स्टम्स किस मैच का है जब में रिटायर हो जाऊँगा तब इन मैच के पुराने वीडियो को ध्यान से देखूँगा और स्पॉंसर्स के लोगों को मैच कर इनकी पहचान करूँगा ये क्रिकेटर के रिटायर्मेंट होने के बाद मेरा ताइम पास होगा लीड स्टम्स की क्या कीमत है अब आपको बताते हैं कि क्या आजकल जो लीड स्टम्स इस्तिमाल हो रहे हैं उन्हें घर ले जाने की क्रिकेटर्स को छूट है की नहीं इसका जवाब है नहीं आजकल स्टम्स में माइक, कैमरा और लीड लाइट्स का इस्तिमाल हो रहा है इनकी मदद से विकेट गिरने पर कोई विवाद होने पर अमपायर्स को उसे हल करने में मदद मिलती है एक रिपोर्ट के मताबिक इन स्टम्स की कीमत लगबग 25-30 लाक रुपे होती है इसलिए अब इनी खिलाडियों को देना पॉसिबल नहीं है